नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है एक जुलाई शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार मानसून ने राजस्थान में दस्तक दे दी है। सामान्य से आठ दिन लेट आए मानसून की एंट्री धमाकेदार रही है। इस बार यह दक्षिण राजस्थान से न होकर पूर्वी राजस्थान के भरतपुर, अलवर और कोटा के रास्ते आया है। इस एंट्री के साथ ही इन जिलों में अच्छी बारिश हो रही है। मौसम केंद्र के अनुसार अब तक मानसून का प्रवेश डूंगरपुर, बांसवाड़ा और उदयपुर से होता रहा है। हालांकि इस वर्ष मानसून की आधिकारिक एंट्री से पहले ही जून महीने में सामान्य से ज्यादा बारिश हो चुकी है। राज्य में जून के महीने में औसत बारिश पचास दशमलव एक एम एम होती है, लेकिन उनतीस जून तक औसत बारिश इस बार पचास दशमलव आठ एम एम हो चुकी है। एंट्री के बाद भरतपुर, धौलपुर, करौली, अलवर, दौसा, कोटा, झालावाड़, बारां, सवाई माधोपुर, जयपुर, टोंक में लगातार बारिश का दौर जारी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत गुरुवार को अजमेर पहुंचे और जेएलएन अस्पताल पहुंचकर राजसमंद के भीम कस्बे में घायल हुए कॉन्स्टेबल संदीप चौधरी से मुलाकात की और उनकी कुशल क्षेम पूछी। इस मौके पर अशोक गहलोत ने घायल कॉन्स्टेबल को हेड कॉन्स्टेबल में प्रमोशन देने और 10 लाख रुपए की सहायता राशि मुख्यमंत्री और पुलिस फंड से देने की घोषणा की। उदयपुर मामले में गहलोत ने कहा कि एनआईए एक महीने के अंदर इस केस में जल्द सजा दिला दे, इसके लिए प्रधानमंत्री से मांग करते हैं। बांसवाड़ा एसीबी की टीम ने गुरुवार को कार्रवाई करते हुए रिश्वतखोर पटवारी व भू अभिलेख निरीक्षक को पकड़ा है। दोनों आरोपियों ने यह रिश्वत जमीन पर पथगड़ी के लिए मांगी थी, जिसकी शिकायत एसीबी के होने के बाद यह कार्रवाई की गई। सबसे बड़ी बात यह है कि एसीबी की पकड़ में आया भू अभिलेख निरीक्षक शंकरलाल अगले महीने रिटायर होने वाला था। वहीं पटवारी लादूलाल पर एक मामला पहले चल रहा है। एसीबी के सीओ बृजराज सिंह ने बताया कि 23 जून को रायजी मोड़ा धान मंडी निवासी देवेंद्र पुत्र शांतिलाल ने शिकायत दर्ज करवाई थी। पीटीईटी 2022 के लिए चूरू जिले में 46 सेंटर बनाए गए हैं। एग्जाम की तैयारी को लेकर सेंटर इंचार्ज की बैठक गुरुवार को लोहिया कॉलेज सभागार में आयोजित की गई। बैठक में चूरू तहसील के सभी सेंटर के केंद्राधीक्षक, केंद्र पर्यवेक्षक और अतिरिक्त केंद्राध्यक्षों ने भाग लिया। कॉलेज प्रिंसिपल दिलीप सिंह पुनिया ने बताया कि जिले में कुल 46 सेंटर पर 3 जुलाई को एग्जाम होंगे। इनमें चूरू के 21 सेंटर, सरदार शहर में 14 और रतनगढ़ तहसील में 11 एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं। राजस्थान में भाजपा प्रदेशाध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने प्रदेश में राज्य सरकार पर कानून व्यवस्था और इंटेलिजेंस के पूरी तरह विफल हो जाने का आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार के पुलिस प्रशासन एवं मुखिया ने कन्हैया लाल को समय रहते सुरक्षा देने की बात को गंभीरता से नहीं लिया। डॉक्टर पूनिया ने उदयपुर मामले में अपने बयान में यह बात कही। उन्होंने कहा कि श्री कन्हैया लाल ने जब सुरक्षा मांगी तो उन्हें और उनके परिवार को समय पर सुरक्षा दी जाती तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को उदयपुर जाकर रस्म अदायगी करने की जरूरत नहीं पड़ती और यह नौबत नहीं आती।
उदयपुर घटना के बाद विभिन्न हिंदू संगठनों ने गुरुवार को कलेक्ट्रेट के बाहर छह मिनट तक हनुमान चालीसा का पाठ किया। इससे पहले बाड़मेर में गांधी चौक से कलेक्ट्रेट तक रैली निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। हिंदू संगठनों ने राज्यपाल व राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। जैसलमेर की कच्ची बस्ती गफूर भट्टा के लिए नगर परिषद एक स्वागत द्वार का निर्माण करवा रही है। कच्ची बस्ती की एंट्रेंस पर पुराने हो चुके प्रोल के पास 45 लाख के पीले पत्थरों से नए गेट बनाने का काम शुरू हो चुका है। अब बहुत जल्द इस कच्ची बस्ती के बाशिंदों को शानदार पीले पत्थरों का भव्य गेट मिलेगा। मलका प्रोल के पास ही इस गेट को बनाने का काम शुरू हो चुका है। जैसलमेर के कारीगर इसको जैसलमेर की शैली में अद्भुत कारीगरी के साथ बनाने का काम कर रहे हैं। जयपुर से दिल्ली का लग्जरी बस में सफर 30 फीसदी महंगा हो गया है। राजस्थान रोडवेज ने लग्जरी वॉल्वो बस के किराए में 200 रुपए का इजाफा किया है, जो रात 12 बजे से लागू हो गया। बढ़ी हुई दरों के साथ अब यात्रियों को रोडवेज की वॉल्वो बसों में 700 की बजाय 900 रुपए किराया देना होगा। वहीं रोडवेज की ओर से वॉल्वो बसों में सफर करने वाले यात्रियों को पीने के पानी की बोतल देने की भी सुविधा शुरू की है। कोविड के बाद से रोडवेज ने बसों में पानी देने की सुविधा की प्रक्रिया बंद कर दी थी। उदयपुर घटना के विरोध में गुरुवार को जयपुर बंद बुलाया गया। इससे पहले बुधवार को जयपुर के सेवा सदन में हिंदू संगठनों की बैठक बुलाई गई। इसमें बंद को लेकर सहमति बनी थी। इसके चलते गुरुवार को आवश्यक सेवाओं को छोड़कर विरोध में शहर के सभी बाजार और दुकानों को बंद रखा गया। एडिशनल डीसीपी नॉर्थ धर्मेंद्र सागर ने बताया कि जयपुर बंद को लेकर व्यापारियों से बातचीत की है। व्यापारियों ने सहमति से जयपुर बंद का आह्वान किया। गुरुवार को जयपुर शहर के बाजार सहित सभी दुकानें बंद रखी गई। एहतियात के तौर पर करीब 1000 जवानों का पुलिस जाब्ता तैनात किया गया। राजस्थान के सभी सरकारी व प्राइवेट स्कूल 24 जून से शुरू हो गए हैं, लेकिन रेगुलर क्लासेस 1 जुलाई से शुरू होंगी। अभी तक टीचर्स ही स्कूल आ रहे थे, लेकिन शुक्रवार से इन स्कूलों में बच्चों की भी रौनक दिखाई देगी। वहीं सभी स्कूल्स में एडमिशन की लास्ट डेट 15 जुलाई तय की गई है। जोधपुर डिस्कॉम के हाई वैल्यू उपभोक्ताओं सहित सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं की दो दिवसीय स्पेशल आकस्मिक विजिलेंस चेकिंग के दौरान 1278 स्थानों पर विद्युत चोरी व दुरुपयोग के मामले सामने आए हैं। प्रबंध निदेशक प्रमोद टाक ने बताया कि जोधपुर डिस्कॉम के सभी वृत्तों में चलाए गए विशेष अभियान में एक सौ सैंतीस लाख चौरासी हजार का राजस्व आंकलन किया गया है। हाई वैल्यू उपभोक्ताओं में 80 स्थानों पर विद्युत चोरी व 34 स्थानों पर दुरुपयोग के मामले सामने आए हैं। वहीं अन्य श्रेणी के उपभोक्ताओं में 726 स्थानों पर विद्युत चोरी व 438 स्थानों पर विद्युत दुरुपयोग के मामले सामने आए हैं।
एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूरी तरह रोक लग जाएगी। एक जुलाई से प्लास्टिक का उपयोग करने पर पाँच हजार रुपए तक का जुर्माना वसूला जाएगा। केंद्र व राज्य सरकार के निर्देश पर एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक पूरी तरह से प्रतिबंध किया गया है। एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक का विक्रय करने और उपयोग करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। सूर्यनगरी के जैन धार्मिक स्थलों एवं उपासरों में जैन साधु साध्वियों के चातुर्मासिक मंगल प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। कोरोना काल के दो साल बाद आगामी 12 जुलाई से आरंभ हो रहे चातुर्मास कार्यक्रम को लेकर तेरापंथी संघ, स्थानकवासी, ज्ञानगच्छ, खरतरगच्छ एवं श्वेतांबर मूर्ति पूजक तपागच्छ संघ के श्रावकों में खासा उत्साह है। गुरु का तालाब स्थित चिंतामणि पार्श्वनाथ जैन मंदिर में चातुर्मास प्रवेश गुरुवार को हुआ। मंदिर के ट्रस्टी ओम प्रकाश चोपड़ा ने बताया कि नीति सूरी समुदाय की साध्वी रत्नमाला व साध्वी मुक्तिमाला तथा साध्वी दिव्य रत्न माला श्री ने महावीर नगर से विजय लक्ष्मी रतनचंद मेहता परिवार के घर से चातुर्मास के लिए विहार कर श्री चिंतामणि पार्श्वनाथ जैन मंदिर में गाजो बाजो के साथ प्रवेश किया। राजस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य है। प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल तीन सौ बयालीस दशमलव दो चार लाख हेक्टेयर का करीब इकतीस प्रतिशत यानी एक सौ पाँच दशमलव छह चार लाख हेक्टेयर क्षेत्र बंजर भूमि की श्रेणी में आता है। केंद्र और राज्य सरकार के स्तर पर बंजर भूमि विकास के कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं। दो दशक पहले समेकित बंजर भूमि विकास कार्यक्रम भी शुरू किया गया। इस, इस कार्यक्रम के अंतर्गत राज्य के 10 जिलों में व्यर्थ भूमि विकास कार्यक्रम संचालित किया जा रहा है। बंजर भूमि पर इस तरह की खेती भी की जा सकती है जो कम मेहनत में किसान को ज्यादा मुनाफा दे। बांस की खेती इसी का उदाहरण है, जो किसान बंजर भूमि या जलवायु परिवर्तन से परेशान होकर किसी तरह की खेती करने में असमर्थ है, वह बांस की खेती कर अच्छी कमाई कर सकते हैं। कृषि विभाग बंजर भूमि पर बांस की खेती पर ध्यान दे तो हालात बदल सकते हैं। जोधपुर जिला उपभोक्ता संरक्षण आयोग द्वितीय ने भारत सरकार के उपक्रम निर्यात ऋण गारंटी निगम को पोत लदान पॉलिसी के तहत विदेश भेजे गए माल पर जोधपुर के हैंडीक्राफ्ट एक्सपोर्टर को हुए नुकसान के लिए क्षतिपूर्ति राशि अदा करने का आदेश दिया है। मामले में राधानाडा जोधपुर के हैंडीक्राफ्ट व्यवसायी James Andrew Newton art export limited द्वारा आयोग में परिवाद प्रस्तुत किया गया था। उपभोक्ता आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर श्याम सुंदर लाटा, सदस्य डॉक्टर अनुराधा व्यास व आनंद सिंह सोलंकी की बेंच ने अपने निर्णय में परिवादी फर्म द्वारा नुकसान को कम करने के लिए पुनर्निर्यात की कार्यवाही को पूर्णतः उचित ठहराया तथा कहा कि विपक्षी निर्यात ऋण गारंटी निगम का उद्देश्य लघु निर्यातकों के भुगतान की सुरक्षा व हितों की रक्षा करना है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।